काट के निकालने की कोशिश किया जा रहा है।
हमारे बुग्गी में बहुत आदमी का जान गया है।
राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के प्रमुख और नागौर लोकसभा सीट से सांसद hanuman beniwal ने शुक्रवार को उड़ीसा में हुए भीषण ट्रेन हादसे को लेकर बीजेपी नेता और रेल मंत्री ashwini vaishnaw पर जोरदार हमला बोला है। hanuman beniwal ने ट्वीट कर कहा, रेल मंत्री ashwini vaishnaw में जरा सी भी नैतिकता बची है तो इस अक्षम्य अपराध के लिए उन्हें अपने पद से त्याग पत्र देते हुए देश की जनता से यह कहते हुए माफी मांग लेनी चाहिए कि वो अयोग्य, अकर्मण्य और नाकारा रेल मंत्री हैं। ट्रेनों को दुर्घटना से बचाने के लिए एक सुरक्षा कवच का वीडियो जारी करके रेल को दुर्घटनाओं से बचाने का झूठा दावा करने वाले रेल मंत्री जी के कार्यकाल में कल हुई भीषण रेल दुर्घटना रेलवे के काले अध्याय के रूप में लिखी जाएगी। जिस सुरक्षा कवच की बात रेल मंत्री ने विगत महीनों में वीडियो जारी करके कही, वो सुरक्षा कवच दुर्घटना ग्रसित हुई ट्रेनों में था या नहीं, और था भी तो इसकी सीबीआई जांच होनी चाहिए। बता दें, ओडिशा के बालासोर जिले में शुक्रवार शाम को भीषण रेल हादसा हुआ था। इस हादसे में मरने वालों की संख्या बढ़कर 280 से भी ज्यादा हो गई है, जबकि 900 से ज्यादा लोग घायल हुए हैं। घायलों में से कई लोगों की हालत बेहद गंभीर बताई जा रही है। हादसा कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन के एक मालगाड़ी को पीछे से टक्कर मारने की वजह से हुआ था। दुर्घटना के वक्त कोरोमंडल एक्सप्रेस के 12 डिब्बे पटरी से उतर गए। इनमें से कुछ डिब्बे दूसरी पटरी पर चले गए। उसी वक्त दूसरी पटरी पर बेंगलुरु से आ रही यशवंतपुर हावड़ा एक्सप्रेस ट्रेन गुजर रही थी। यह ट्रेन उन डब्बों से टकरा गई और भीषण हादसा हो गया था। रेलवे के जानकारों का कहना है कि इस हादसे के पीछे दो कारण नजर आ रहे हैं। पहला मानवीय भूल और दूसरा तकनीकी में खराबी। इस हादसे के पीछे तकनीकी में खराबी को अब तक बड़ी वजह माना जा रहा है। जब हादसा हुआ उस दौरान अगर सिग्नल सिस्टम दुरुस्त होता तो कोरोमंडल एक्सप्रेस को रोका जा सकता था। दरअसल ड्राइवर ट्रेन को कंट्रोल रूम के निर्देशों पर चलाता है और कंट्रोल रूम के निर्देश पटरियों पर ट्रैफिक को देखकर किए जाते हैं। ऐसे में हादसों की जानकारी भी कंट्रोल रूम के पास पहुंचने का अनुमान है। हालांकि ये जानकारी कंट्रोल रूम तक कितनी देर में पहुंचती है, यह हादसे को रोकने में बड़ा फैक्टर हो सकता था।